ये शु तुम्हें जीवन में शान्ति देता है फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हूँ जैमसी की दोस्तों मैं एक बाइ फिर से आपके सामने हूँ एक नए लेसन के साथ एक नए सॉंग के साथ और मैं उम्मीद करता हूँ इस से पहला वाला लेसन जो हमने किया था वो आपने अच्छे से सीख लिया होगा और इसके द्वारा आपने परमेश्वर की महिमा की है तो दोस्तों आज का जो लेसन रहेगा आज का जो सॉंग रहेगा वो सॉंग है येश्यू तुम्हें जीवन में शान्ति देता है तो इस सॉंग के जो कॉर्ट्स रहेंगे वो कुछ इस तरह से रहेंगे आपने कैपो लेना है और गिटार के तीसरे फ्लैट में कुछ इस तरह से लगा देना है उसके बाद जो हमारी कॉर्स होते हैं वो उपन कॉर्स में कनवर्ट हो जाते हैं दोस्तों मैं हमेशा कूसिस करता हूँ कि हमारे जो कॉर्स रहे वो उपन कॉर्स में रहे ताकि जो नए लोग जो भी नया नया गिटार सीख रहे हैं जो बार कॉर्ट्स प्ले नहीं कर पाते हैं उनके लिए इजी हूँ कोई भी सौंग उपन कॉर्ड में बजाना क्योंकि उपन कॉर्ड्स प्ले करना बहुत आसान होता है इजी होता है तो दोस्तों आगे चलते हैं अपने कॉर्ड्स की तरफ तो इस भजन का जो पहला कॉर्ड रहेगा वो रहेगा E माइनर आप जब तीसरे फ्लेट में कैपो लगा देंगे तो उसके बाद जो G माइनर है वो E माइनर में कर्वट हो जाएगा तो हमारे जो पहला chord रहेगा वो रहेगा E minor इसके बाद दूसरा chord रहेगा C major फिर तीसरा chord रहेगा D major तो हमारे इस भजन के जो chord रहेंगे वो ये तीनों chord ही रहेंगे उसके बाद हम चलते हैं strumming pattern की तरब तो strumming pattern कुछ इस तरह से रहेगा तो दोश्तों जो पहला strumming pattern रहेगा वो कुछ इस तरह से रहेगा साथ ही इसमें हम दूसरा strumming pattern भी यूज़ करेंगे आप चाहें तो इसी strumming pattern में पूरा song ले कर सकते हैं तो इसमें दो strumming pattern भी यूज़ कर सकते हैं तो हमारा जो दूसरा strumming pattern रहेगा वो कुछ इस तरह से रहेगा अब दूसरा strumming pattern रहेगा तो आएं दोस्तों इस बचन को हम chords और strumming pattern के साथ गा कर देखते हैं येशु तुमें जीवन में शान्ती देता है येशु तुमें जीवन में शान्ती देता है फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हो फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हो येशु तुमें जीवन में शान्ती देता है येशु तुमें जीवन में शान्ती देता है येशु तुमें जीवन क्यों तो दूश्तों आपने देखाू कि कैसे में दो स्टरमिंग पैटर्न के साथ और chords के साथ में शान्त को प्ले करते हैं तो इसके बाद जो अगला वाला भाग है वो भी ठीक इसी तरह सेम कोर्स और सेम स्ट्रमिंग पैटर्न के साथ प्ले हम करेंगे तो आए दोस्तों आगे के तरफ चलते हैं जीवन के राहों में क्यों बटकते हो जीवन के राहों में क्यों बटकते हो फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हो फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हो जीशु तुम है जीवन में शान्त देता है जीशु तुम है जीवन में शान्त देता है फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हो फिर तुम क्यों जीवन में अशान्त रहते हो तो दोस्तों इस सौंग पूरी तरह से इसी तरह आप किटार में सीखें इसको बजाएं और परमेशो का धन्यवाद करें तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही और मैं हमेशा किटे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन लोगों ने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंज तक अपने करीशा की लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताब कि आपके आपके जीवन से बर्मेश्व की महिमा हो तो आज के लिए बस इतना ही तैंक यू सो मच जेयर मसीख